हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel high education zone में। मैं हूं राज। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे target HSSC most important question part 26 के बारे में। दोस्तों 25 पार्ट जो है हमने UPLOAD कर दिए हैं डेली अपडेट के हिसाब से। डेली 50 प्लस क्वेश्चन रहते हैं दोस्तों हमारे अपडेटिंग। तो कैसी लगती है हमारी वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। थोड़ा सा टाइम निकाल के आपका स्कोर क्या होता है वो भी हमें जरूर बताएं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये टॉपिक पार्ट 26। सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, अब्दुल रहमान खां का संबंध था। बात करें दोस्तों अब्दुल रहमान खां के संबंध की, किस जिले से संबंध था? राइट ऑप्शन दोस्तों सी, उनका संबंध रेवाड़ी से था दोस्तों। ठीक है, इसका ऑप्शन रहेगा हमारा राइट सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कौन सा वन्य जीव अभ्यारण्य संवेदनशील है? बात करें दोस्तों एक वन्य जीव अभ्यारण्य की जो संवेदनशील है, तो छिलछिला और कालेसर दोस्तों दोनों के दोनों ही कौन से है, संवेदनशील घोषित किए गए हैं। ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। कंडी योजना का संबंध है। बात करें दोस्तों एक प्राचीन योजना की, कंडी योजना अभी नहीं, काफी प्राचीन काल से चली थी है। इसका दोस्तों राइट ऑप्शन रहेगा ए, वृक्षारोपण से जुड़ी हुई थी कंडी योजना, जो काफी टाइम पहले चली थी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, पृथ्वीराज की कचहरी के नाम से प्रसिद्ध है। बात करें दोस्तों पृथ्वीराज की कचहरी के नाम से प्रसिद्ध है। राइट ऑप्शन दोस्तों बी, तोशाम की बरादरी पृथ्वीराज की कचहरी के नाम से प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, जिन जमीनों में वर्षा आधारित खेती होती है उसे कहते हैं। बात करें दोस्तों जिन जमीनों में वर्षा आधारित खेती होती है उसको कहते हैं दोस्तों बारानी। राइट ऑप्शन दोस्तों बी, वर्षा आधारित खेती होती है उन जमीनों को बारानी कहते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सिक्के डालने के सांचे प्राप्त हुए हैं। बात करें दोस्तों सिक्के डालने की सांचों की, राइट ऑप्शन दोस्तों उपरोक्त सभी डी, खोखराकोट, रोहतक, औरंगाबाद, भिवानी, बोहर माजरा, इन सभी जगह से ये मिले हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, पिहोवा का प्राचीन नाम क्या था? बात करें दोस्तों पिहोवा की, पिहोवा किस जिले में है आप हमें कमेंट में बताएं। राइट ऑप्शन दोस्तों सी, पृथुदक पिहोवा का प्राचीन नाम था। अगला क्वेश्चन दोस्तों, जॉर्ज थॉमस सत्रह सौ अठानवे में किस जिले में आए थे? बात करें दोस्तों जॉर्ज थॉमस सत्रह सौ अठानवे में किस जिले में आए थे? राइट ऑप्शन दोस्तों ए, हिसार के अंदर वो जॉर्ज थॉमस सत्रह सौ अठानवे में आए थे, जहां जहाज की कोठी में रुके थे, वो भी कहाँ है? हिसार में। झज्जर के उत्तर में कौन सा जिला है? बात करें दोस्तों झज्जर के उत्तर जिले की, राइट ऑप्शन दोस्तों ए, रोहतक जो है झज्जर के उत्तरी दिशा में स्थित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, महाभारत किसकी रचना है? बात करें दोस्तों महाभारत एक साहित्यकार रचना की, राइट ऑप्शन दोस्तों सी, गोवर्धन दास द्वारा रचित महाभारत रचना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, फतेहाबाद का प्राचीन नाम क्या था? बात करें दोस्तों फतेहाबाद के प्राचीन नाम की, राइट ऑप्शन दोस्तों सी, इकदार कह के पुकारा जाता था फतेहाबाद को। ठीक है दोस्तों, फतेहाबाद का प्राचीन नाम इकदार, फिरोज शाह तुगलक से पहले फतेहचंद के नाम से फिर फतेहाबाद हो गया था। अगला क्वेश्चन दोस्तों, वस्थली ऋषि आश्रम कहाँ स्थापित है? बात करें दोस्तों वस्थली ऋषि आश्रम की, राइट ऑप्शन दोस्तों ए कैथल के अंदर वस्थली ऋषि आश्रम जो है वो स्थापित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, शेख चिल्ली के मकबरे का निर्माण किसने करवाया था? बात करें दोस्तों शेख चिल्ली थानेसर मकबरे का निर्माण, राइट ऑप्शन दोस्तों बी शाहजहां ने शेख चिल्ली के मकबरे का निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सेंट पॉल गिरजाघर कहाँ स्थापित है? बात करें दोस्तों सेंट पॉल गिरजाघर की, राइट ऑप्शन दोस्तों बी अंबाला के अंदर सेंट पॉल गिरजाघर जो है वो स्थापित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, इब्न बतूता था एक। बात करें दोस्तों इब्न बतूता की, राइट ऑप्शन दोस्तों बी, ये एक अरबी यात्री था। इब्न बतूता क्या था दोस्तों? एक अरबी यात्री था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों पूछा जा सकता है, इब्न बतूता अरबी यात्री था। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हरियाणा का नवीन पद्धति से बसाया गया शहर है। बात करें दोस्तों हरियाणा की, हरियाणा के अंदर एक नवीन पद्धति से बसाए गए शहर की, राइट ऑप्शन दोस्तों डी करनाल जो है वो नवीन पद्धति से बसाया गया शहर है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, प्रसिद्ध निराचा धाम कहाँ स्थापित है? बात करें दोस्तों निराचा धाम की, जहां काफी लोग इकट्ठे होते हैं, राइट ऑप्शन दोस्तों बी झज्जर के अंदर प्रसिद्ध निराचा धाम जो है वो स्थापित है। इस धाम पर लाखों लोग इकट्ठे भी होते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कौन से मंदिर को गंगानंद की तपस्थली माना जाता है? बात करें दोस्तों एक मंदिर की जो गंगानंद की नंद की तपस्थली माना जाता है, राइट ऑप्शन दोस्तों बी चिट्ठा मंदिर को तपस्थली इनकी माना जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, प्रसिद्ध नगर छछरौली किस जिले में है? बात करें दोस्तों छछरौली की, छछरौली का विद्रोह हुआ वो आप हमें कमेंट में जरूर बताएं। राइट ऑप्शन दोस्तों बी यमुनानगर के अंदर छछरौली स्थित है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, पश्चिमी यमुना नहर कहाँ से निकलती है? बात करें दोस्तों पश्चिमी यमुना नहर की, very very important question, right option दोस्तों सी ताजे वाले नामक स्थान से पश्चिमी यमुना नहर निकलती है यमुनानगर से। अगला क्वेश्चन दोस्तों, रेवाड़ी के उत्तर में कौन सा जिला है? बात करें दोस्तों रेवाड़ी के उत्तर दिशा में स्थित, राइट ऑप्शन दोस्तों सी झज्जर जो है वो रेवाड़ी के उत्तर जिले, उत्तर दक्षिण, उत्तर दिशा में स्थित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फिरोज तुगलक द्वारा बनाई गई नहर किस कस्बे से गुजरती है? राइट ऑप्शन दोस्तों बी जींद से फिरोज तुगलक द्वारा बनाई गई जो नहर थी वो गुजरती थी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, मेवात का अधिकतर भाग कैसा है? बात करें दोस्तों मेवात की, जिसका अधिकतर भाग जो है वो दोस्तों समतल है। राइट ऑप्शन दोस्तों बी मेवात का अधिकतर भाग कैसा है? समतल है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, श्री कालेश्वर महादेव मठ कहाँ स्थापित है? बात करें दोस्तों श्री कालेश्वर महादेव मठ की, राइट ऑप्शन दोस्तों सी यमुनानगर के अंदर श्री कालेश्वर महादेव मठ जो है वो स्थापित है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, आईने अकबरी में पलवल का क्या नाम था? बात करें दोस्तों आईने अकबरी की, राइट ऑप्शन दोस्तों बी अपलो जो था वो आईने अकबरी में रचित पलवल का नाम है।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राधा कृष्णन सनातन धर्म कॉलेज स्थापित कहाँ है? सबसे पुराना कॉलेज दोस्तों कैथल के अंदर, very very important question. Right option दोस्तों ए, कैथल के अंदर राधा कृष्णन सनातन धर्म कॉलेज सबसे पुराना स्थापित है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, बुनकर नगरी किसे कहा जाता है? इसकी मेरे ख्याल से आपको राइट ऑप्शन बताने की जरूरत नहीं है, आप हमें ये क्वेश्चन का आंसर कमेंट में जरूर बताएं। और पानीपत को क्या क्या उपाधि दी गई है वो भी कमेंट में हमें जरूर बताएं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, मारकंडा को सहायक नदी है। मारकंडा की एक तीन सहायक नदियां दोस्तों है, रण, बेगना, नकटी, ये तीनों की तीनों दोस्तों मारकंडा की सहायक नदियां हैं, पूछी जा सकती है। राइट ऑप्शन दोस्तों डी। अगला क्वेश्चन है, वीरराज बांध किस जिले में है? बात करें दोस्तों वीरराज बांध की, राइट ऑप्शन दोस्तों बी, सिरसा के अंदर गग्गर नदी पर एक बांध बनाया गया है जिसका नाम है वीरराज बांध, जहां सिंचाई के लिए पानी लिया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जुई नहर से सिंचाई कहाँ की जाती है? बात करें दोस्तों एक प्रसिद्ध नहर जुई नहर की, very very important question. Right option दोस्तों बी, भिवानी से जुई नहर की जो सिंचाई जो है वो की जाती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वार हीरोज मेमोरियल कहाँ स्थापित है? बात करें दोस्तों वार हीरोज मेमोरियल की, राइट ऑप्शन रहेगा दोस्तों बी, पानीपत के अंदर वार हीरोज मेमोरियल जो है वो स्थापित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, टोहाना के किले पर कितनी बार आक्रमण हुए? बात करें दोस्तों टोहाना के किले की, जिसपे 38 बार आक्रमण जो है प्राचीन काल में हुए थे। राइट ऑप्शन दोस्तों बी, अड़तीस बार जो है वो टोहाना के किले पर आक्रमण हुए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, प्रसिद्ध अम्मूपुर छड़ियों का मेला कहाँ लगता है? बात करें दोस्तों मेलों की, मेलों की अलग से वीडियो हम जरूर बनाएंगे। राइट ऑप्शन दोस्तों सी, करनाल के अंदर अम्मूपुर छड़ियों का मेला लगता है। एक फरल के तर जो है वो भी इंपॉर्टेंट है और ये किए। अगला क्वेश्चन दोस्तों, एफएसएल फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी की स्थापना दोस्तों, राइट ऑप्शन दोस्तों ए, 1973 के अंदर ये जो स्थापना थी वो हुई थी पानीपत के अंदर। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सोनीपत में एकमात्र नदी बहती है। बात करें दोस्तों सोनीपत की स्वर्ण प्रस्थ की, राइट ऑप्शन दोस्तों सी, यमुना नदी जो है वो सोनीपत में बहती है, जो हमारे पानीपत सोनीपत इनके साथ साथ बहती है यमुना नदी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, रोहतक चिड़ियाघर की स्थापना कब हुई? बात करें दोस्तों रोहतक की, बी उन्नीस सौ छियासी के अंदर रोहतक चिड़ियाघर की स्थापना हुई थी और हरियाणा के अंदर तीन ही चिड़ियाघर है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक सिटी किसे कहा जाता है? बात करें दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक सिटी उपनाम की संज्ञा दी गई है। राइट ऑप्शन दोस्तों सी, गुरुग्राम जिले को इलेक्ट्रॉनिक सिटी की, साइबर सिटी की, मेडी सिटी की, ये काफी सिटी जो है गुरुग्राम को संज्ञाएं दी गई है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, मुगलकालीन अवशेष कहां से मिले हैं? बात करें दोस्तों मुगलकालीन अवशेष की, राइट ऑप्शन दोस्तों रहेगा हमारा डी, उपरोक्त सभी, हिसार, फतेहाबाद, झज्जर सभी जिलों से जो है ये मिले हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, प्रसिद्ध शीशे का सामान कहां से मिला है, मिलता है? बात करें दोस्तों शीशे के सामान की जो काफी विख्यात है, राइट ऑप्शन दोस्तों डी, गुरुग्राम से शीशे का सामान जो है काफी मात्रा में उपलब्ध है और मिलता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, राजा सारस का किला कहां स्थापित है? बात करें दोस्तों राजा सारस के किले की, राइट ऑप्शन दोस्तों बी, सिरसा से जो है राजा सारस का किला स्थापित है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, शिव की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? बात करें दोस्तों शिव की मूर्ति की, बरवाला, हिसार और औरंगाबाद तीनों जगह से शिव की मूर्ति जो है वो प्राप्त हुई है। राइट ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, मिलेनियम सिटी किसे कहा जाता है? बात करें दोस्तों मिलेनियम सिटी की, ये भी दोस्तों राइट ऑप्शन रहेगा डी, कोई नहीं, क्योंकि गुरुग्राम को जो है millennium city, Medi city, electronic city, cyber city, इन सब की संज्ञा दी गई है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हरियाणा केसरी के नाम से प्रसिद्ध है। बात करें दोस्तों हरियाणा केसरी के नाम से प्रसिद्ध की, राइट ऑप्शन दोस्तों बी नेकीराम शर्मा जो है वो हरियाणा केसरी के नाम से प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, डोसी की पहाड़ी से नदी निकलती है। बात करें दोस्तों डोसी की पहाड़ी से एक नदी निकलती है। राइट ऑप्शन दोस्तों सी दोहान नदी जो है वो डोसी की पहाड़ी से निकलती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, डबचिक होडल स्थापित है। बात करें दोस्तों डबचिक होडल की, तो ये तो दोस्तों एक सिंपल सा क्वेश्चन है। राइट ऑप्शन बी फरीदाबाद के अंदर डबचिक होडल जो है वो स्थापित है, जहां यक्षिणी की मूर्तियां भी।
क्लिक करें रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को और दबा दे इस बेल आइकॉन को ताकि आपको मिले लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले।